हाय गाइस, स्वागत है आपका इस चैनल पे। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में railway NTPC and group के जो एग्जाम्स होने वाले हैं उस एग्जाम्स में Normalization process किस प्रकार लागू होगा और नया Normalization process का जो नोटिफिकेशंस आया है उस नोटिफिकेशंस को हम लोग समझेंगे कि किस प्रकार आपके शिफ्ट में Normalization होंगे, किस किस शिफ्ट में कितने नंबर बढ़ेंगे और किस शिफ्ट में कितने नंबर घटेंगे, ये पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को subscribe जरूर कर दें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video, what is normalization process. दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, रेलवे की तरफ से यहाँ में नोटिफिकेशन जारी हुआ था कोरिगेंडम थ्री में, the to the centralise employment notification C in number one oblique दो हज़ार उन्नीस के नोटिफिकेशन में ये जारी हुआ था, जारी किया गया था। और वो है क्या जारी हुआ था, revise normalization formula. Revise normalization formula को जारी किया गया है, जिसके तहत आपके एग्जाम्स में जो शिफ्ट होंगे, जितने भी शिफ्ट होंगे उसमें आपके नंबर्स Normalization किए जाएंगे और Normalization के फलस्वरूप आपको फाइनल स्कोर बताया जाएगा। तो क्या है नया जो जारी हुआ है, तो आपको समझा दूं कि यहाँ पे दिया हुआ है कि ये फार्मूला दिया हुआ है M I J equal to M G T minus M G Q upon M T I और minus M I Q into M I J minus M I I Q plus M G M Q. अब ये समझेंगे, इसमें प्रत्येक टर्म को समझते हैं, ये what is M I J क्या है और एम जी टी क्या है, इसके बारे में हम समझते हैं, तब जाके आपको Normalization formula आसानी से आपको समझ में आएगा दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एम आई जे के। तो एम आई जे क्या है, एम आई जे जो शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे जो आपके फार्मूला में दिखाया गया है, the normalise marks of the jth candidate in the first shift, यानी जो आपके नॉर्मलाइज मार्क्स होगा, आपका नॉर्मलाइज मार्क्स बोल रहा है कि आपका टोटल नॉर्मलाइज मार्क्स, यानी आपके actual marks plus normalise marks जो भी आएगा, Normalization के फलस्वरूप जो भी मार्क्स आएगा उस मार्क्स को आप एम आई जे से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है और आपके जो शिफ्ट हुआ है उसको आई एथ शिफ्ट को रिप्रेजेंट किया गया है, यानी आपके शिफ्ट में आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं Normalization प्लस करके ये एम आई जे को रिप्रेजेंट करता है दोस्तों। दूसरा बात है कि एम जी टी क्या है, तो is the average marks of the top zero point one of the candidate considering all shift, यानी जितने भी फेज हुए हैं, जितने भी एग्जाम्स के फेज हुए हैं, उन सारे एग्जाम्स के फेज में के सबसे टॉप जो हाईएस्ट नंबर आने वाले स्टूडेंट हैं उसके 0.1% के एवरेज मार्क्स को लिया गया है। ये एवरेज मार्क्स है हाईएस्ट कैंडिडेट के, हाईएस्ट स्कोर कैंडिडेट जो कि ऑल शिफ्ट में, ऑल फेजेज में आए हैं। ये तो ये जो होगा आपके कांस्टेंट रहने वाले हैं, सारे कैंडिडेट के लिए एक ही होगा। और एम जी क्यू क्या है, is the sum of mean standard deviation marks of the candidate in the examination consider in the all shift, यानी जितने भी शिफ्ट हैं उसके मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन निकाला जाएगा। जितने भी शिफ्ट हो रहे हैं, जितने भी फेज होंगे उसके मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन निकाला जाएगा और ये एम जी क्यू को इसको रिप्रेजेंट किया गया। नेक्स्ट जो दिया है एम टी आई क्या है, the average marks of the top zero point one percent of the candidate in the I shift. तो आई शिफ्ट मतलब कि आपके शिफ्ट में सबसे टॉप हाईएस्ट जितने भी आपके शिफ्ट में जितने हाईएस्ट नंबर लाने वाले 0.1 कैंडिडेट के क्या है एवरेज मार्क्स है, वो क्या है एमटीआई। यहाँ पे क्या है जो आपके टोटल, सॉरी यहाँ पे है आपके टोटल कैंडिडेट का है, यहाँ पे टोटल शिफ्ट में जितने भी कैंडिडेट्स आपके टॉप हैं उनके एवरेज मार्क्स है। यहाँ पे आपके शिफ्ट में टोटल जितने भी कैंडिडेट हैं टॉप मार्क्स लाए हैं वह उनके 0.1% लिया गया है एमटीआई में। नेक्स्ट जो दिया है एम आई क्यू क्या है, तो एम आई क्यू यहाँ पे देख सकते हैं कि is the sum of mean marks of the obtain deviation in the I shift, यानी आपके I S shift में, यानी आपके शिफ्ट में एम आई क्यू क्या, आपके शिफ्ट में मीन ऑफ डिविएशन लिया गया है, आपके शिफ्ट में सारे स्टूडेंट के मीन ऑफ डिविएशन लिया गया है एम आई क्यू। और आपके एम आई एम आई जे के बाद बात करते हैं कि एम आई जे क्या है, is the actual marks obtain by the jth candidate in the I S shift, यानी एम आई जे जो आपका मार्क्स, जो एक्चुअल मार्क्स आपका आया है एम आई जे, यानी जो आपके एक्चुअल मार्क्स कितना आया है वो यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया कि आपका मार्क्स एक्चुअल कितना आया है आफ्टर Normalization. Normalization करने के बाद नहीं, Normalization से पहले आपका टोटल एक्यूरेट क्वेश्चंस कितने हैं ये एम आई जे को रिप्रेजेंट करता है। और सारे कुछ को हम लोग आपके एग्जाम्पल के तौर पर हम समझेंगे आगे में, तो थोड़ा सा इसके शॉर्ट फॉर्म को हम समझ लेते हैं। एम आई जे हो गया दोस्तों, एम क्यू जी एम क्या है, एम क्यू जी एम क्या है, is the sum of mean marks of the candidate in the shift having maximum mean and standard deviation, यानी कि जितने भी शिफ्ट हुए हैं और जितने भी फेज हुए उसके टोटल कैंडिडेट के टोटल कैंडिडेट के जो मैक्सिमम मार्क्स हैं, मैक्सिमम मीन, उसमें मैक्सिमम मीन मीन है और स्टैंडर्ड डिविएशन, मैक्सिमम यानी अधिकतम मीन कितना आ रहा है और स्टैंडर्ड डिविएशन कितना आ रहा है वो एम क्यू जी को लिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि नया नया फार्मूला लिया गया है। अब हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के तौर पर बात करते हैं कि आपके कितने नंबर्स बढ़ सकते हैं और शिफ्ट वाइज की बात करते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। तो मैं बता दूं आपके लिए, आपकी जानकारी के लिए कि जो इस एग्जाम्स में NTPC के एग्जाम्स में टोटल आपके सवा करोड़ फॉर्म भरे गए हैं, जिसमें आपके पहले फेज जो एग्जाम्स हो रहा है आपका 28 दिसंबर से 13 जनवरी तक होगा, पहले फेज का एग्जाम्स होगा। इसमें करीब 23 लाख स्टूडेंट क्या होंगे, इन्वॉल्व होंगे और बाकी टोटल आपके 5 फेजों में एग्जाम्स होंगे और 5 फेज में टोटल स्टूडेंट के एग्जाम्स लिए जाएंगे। तो इसमें क्या होगा, अगर मान लेते हैं आप ये 3 फेजों में एग्जाम्स हुआ है या 3 शिफ्ट में एग्जाम्स हुआ है, ये 3 शिफ्ट में आपके एग्जाम्स हुए हैं और 3 शिफ्ट में कोई बच्चा ए है, बी है और सी है, 3 कैंडिडेट हैं जिनका नाम ए बी सी है। और मान लेते हैं ए के जो शिफ्ट आया था वो बहुत ही ईजी आया था, बी का बहुत ही हार्ड आया था और सी का बहुत ही ईजी आया था। तो अब क्या होगा, अब टोटल रिजल्ट जब निकाला जाएगा तो टोटल रिजल्ट निकाला जाएगा तो सबका अलग अलग रिजल्ट तो थोड़े निकाला जाएगा, सबके लिए एक समान होगा। तो यहाँ पे जो आपके अगर ऐसा Normalization ना हो, ये प्रोसेस आपका ना हो, तो यहाँ पे जो बी जो कैंडिडेट है उसके लिए जो शिफ्ट हार्ड था वो क्वालिफाई नहीं कर पाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे सबके लिए इक्वल किया गया है और एक यहाँ पे Normalization आपके यहाँ पे फार्मूला बनाया गया है। और इस Normalization formula को हम लोग सबसे पहले समझ लेते हैं कि मान लेते देते हैं कि आपका जो नंबर्स आए, एक्चुअल नंबर कितना है, 40 नंबर आए, एक्चुअल एक्यूरेट क्वेश्चंस आपका क्या है, 40 है। और आपका जो हाईएस्ट, आपके जो टोटल जितने भी शिफ्ट एग्जाम्स हुए, जितने भी फेज हैं उसमें एग्जाम्स हुए हैं, उसका स्कोर, एवरेज स्कोर कितना आ रहा है, उसका एवरेज स्कोर मान लेते हैं आपका 35 आ रहा है, उसका एवरेज स्कोर यानी 70 आ रहा है, उसका हाईएस्ट एवरेज स्कोर बात करते हैं हाईएस्ट 70 आया होगा, उसमें एवरेज 35 आया एवरेज स्कोर। और आपके सीट में भी क्या है 35 है, और टोटल मीन ऑफ डिविएशन कितना है आपका 2 है। तो इस तरह से आपका गणना किया जाता है। आपका इस फार्मूला पर रखिएगा आपका कितना नंबर्स बढ़ेगा और कितना नंबर्स घटेगा। यहाँ पे दोस्तों नंबर्स भी घट सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। तो आप इस फार्मूला से आपको बताया गया जैसे है तो उस फार्मूला से निकलेगा। तो एक्यूरेट आपको आप जब एग्जाम्स होंगे उसके अनुसार आपको पता चल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं किसी शिफ्ट का नंबर घट भी सकता है, किसी शिफ्ट का नंबर बढ़ भी सकता है। तो अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर मेरा शिफ्ट हार्ड आ जाता है तो क्या मेरा सिलेक्शन नहीं हो सकता है? तो दोस्तों ऐसा कोई बात नहीं है, आपका भी सिलेक्शन हो सकता है। अगर आपका शिफ्ट हार्ड है, हार्ड है तो उसमें नंबर्स आपके बढ़ने के चांस है 20 से 25 नंबर भी बढ़ सकते हैं, ऐसा आपके रेलवे ग्रुप डी में भी देखा गया है। तो ये है आपका Normalization process। अगर विडियो अच्छा लगे विडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल अच्छा लगे तो चैनल को subscribe जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में, तब तक के लिए बाय।